नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का Target Civil Services में। चलिए फ्रेंड, आज हम लोग करते हैं उत्तर प्रदेश PCS एग्जामिनेशन 2020 का, ठीक है, जिसका gs का सेट नंबर है 25, ठीक है। इससे पहले क्या है 24 टेस्ट हम लोग कर चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो वेरी इंपॉर्टेंट है आज की ये साइंस की टॉपिक की वीडियो के। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। चलिए गाइस, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, एस्ट्रोजन किसके द्वारा उत्पादित होता है? ये चार ऑप्शन है, अंड, पुटिका, कॉर्पस लूटियम, गर्भाशय। ठीक है, ध्यान दीजिएगा और नोट भी करते चलिएगा। सो फ्रेंड, यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी पुटिका से। ओके, आइए देखते हैं इसको। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जिसका उत्पादन स्त्रियों में अंडाशय की ग्राफियन पुटिकाओं की थीका इंटरना की कोशिकाओं द्वारा यौनावस्था से लेकर रजोनिवृत्ति तक होता है। ठीक है, तो ये क्लियर हुआ, जिसे नारी विकास हार्मोन्स कहते हैं, क्योंकि ये मादा के द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के विकास में सहायक है। अब यहाँ से क्वेश्चन आपका क्लियर यानी डाउट क्लियर, नोट करते चलिएगा। अगर आपको उत्तर प्रदेश PCS 2020 निकालना है या फिर आपको एसडीएम की पोस्ट लेनी है, ओके, ध्यान दीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से मनुष्य के शरीर में कौन सी ग्रंथि वाहिनीहीन है? ठीक है, ऑप्शन ए यकृत, पसीने की ग्रंथि, अंतःस्रावी ग्रंथि, लार ग्रंथि। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मनुष्य के शरीर में कौन सी ग्रंथि वाहिनीहीन है? ठीक है, तो वाहिनीहीन की बात हो रही है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी अंतःस्रावी ग्रंथि। ओके, क्लियर क्वेश्चन। चलिए आइए देखते हैं इसको। मनुष्य के शरीर में एंडोक्राइन ग्लैंड्स यानी वाहिनीहीन या नलिका विहीन ग्रंथियां होती हैं, अतः इनसे स्रावित पदार्थ हार्मोन्स ऊतक द्रव में मुक्त होते हैं तथा रुधिर कोशिकाओं के रुधिर में पहुंचकर समस्त शरीर में संचालित होते हैं। ठीक है, अब यहाँ से आपका क्वेश्चन क्लियर हो गया। ठीक है, कोई भी डाउट रहेगा आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन है उदक में वाले व्यक्ति को प्रायः प्यास लगती है, कारण उदक में वाला व्यक्ति वेसोप्रेसिन के अतिशय स्राव से ग्रस्त रहता है। ठीक है, चलिए यहाँ पे उदक में का मतलब है डायबिटीज वाला व्यक्ति। ओके, अब यहाँ पे बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, सोचिए समझिए और इसका आंसर दीजिए।
देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, ठीक है, ए सही है और आर गलत। ऐसा क्यों, आइए देखते हैं इसको। उदक में यानी डायबिटीज वाले व्यक्ति को बहुत अधिक प्यास लगती है क्योंकि हमारे शरीर का निर्जलीकरण हो जाता है, जिसके उपचार हेतु कृत्रिम एडीएच का उपयोग करते हैं, जिसे पिट्रेसाइन भी कहते हैं। ओके, चलिए इसको आप नोट कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है? ऑप्शन ए यूरिक अम्ल, ऑप्शन बी है कैल्शियम कार्बोनेट, ऑप्शन सी है कैल्शियम ऑक्सलेट, ऑप्शन डी है कैल्शियम सल्फेट। चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे राइट ऑप्शन कौन सा होगा? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी यानी कैल्शियम ऑक्सलेट। ओके, सो आइए देखते हैं इसको। वृक्क की पेल्विस में खनिज लवण में क्रिस्टल एक पिंड के रूप में एकत्र हो जाते हैं, जिससे मूत्र के रास्ते में रुकावट आती है। ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण वृक्क में पथरी या अश्मरी यानी स्टोन्स बनती है। अब यहाँ से डाउट क्लियर ना, कैल्शियम ऑक्सलेट की वजह से ही क्या है, स्टोन्स बनते हैं। ठीक है, यानी पथरी बनती है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब एक जीन दो या दो से भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करता है तो क्या कहलाता है? ऑप्शन ए है असंग जनन, ऑप्शन बी बहुप्रभाविता, ऑप्शन सी बहुगुणिता, ऑप्शन डी बहुपट्टता। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। चलिए देखिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी बहुप्रभाविता। क्या कह रहा है कि जब एक जीन दो या दो से भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करता है, ठीक है, तो क्या कहलाएगा? बहुप्रभाविता। ठीक है, तो option B is a right option. आइए देखते हैं इसको। जब एक जीन दो या दो से अधिक भिन्न लक्षणों को एक साथ नियंत्रित करता है तो ये तत्व बहुप्रभाविता कहलाता है। यानी इसका एक ज्वलंत उदाहरण ये है कि लाल रक्त कोशिकाओं का हंसियाकार कोशिका अरक्तता रोग। समझ गए, बात समझ में आई? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन है कुछ जीवाणु अपना भोजन संश्लेषित कर सकते हैं, कारण इन जीवाणुओं में हरा पदार्थ जो हरित लवक कहलाता है पाया जाता है। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, चार ऑप्शन आपके सामने है, पाँच सेकंड टाइम आपके पास है, तो सॉल्व कीजिए, क्योंकि इस बार भी UPPSC यानी यूपीएससी पैटर्न पर एग्जाम कराएगा। ठीक है, चलिए सो यहाँ पर राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी ए सही है और आर गलत। ठीक है, ऐसा क्यों, आइए देखते हैं।
पोषण के आधार पर जीवाणु परपोषी तथा स्वपोषित हैं। स्वपोषित जीवाणु कार्बन डाइऑक्साइड तथा कार्बनिक पदार्थ से अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, ठीक है, यानी किससे? कार्बन डाइऑक्साइड तथा कार्बनिक पदार्थ से अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, ठीक। ये जीवाणु दो प्रकार के प्रकाश संश्लेषी होते हैं। इन जीवाणुओं में हरित लवक का अभाव होता है। कुछ जीवाणुओं में पर्णहरिम से मिलते जुलते रंग द्रव्य होते हैं जिससे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। अब बताइए क्वेश्चन क्लियर? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी औषधीय फसल है? ठीक है, गन्ना, घृतकुमारी, कपास या महुआ। चलिए फटाफट इसका राइट ऑप्शन बताइए कौन सा सही होगा। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन ऑप्शन बी, यानी देखिए घृत कुमारी से राइट ऑप्शन यानी औषधीय फसल है। आइए इसको भी देखते हैं। घृत कुमारी या एलोवेरा एक औषधीय फसल है, जबकि गन्ना, कपास नकदी फसल है। महुआ एक उष्ण कटिबंधीय वृक्ष है जो भारत के मैदानी क्षेत्रों में पाया जाता है। इसके फल से तेल तथा फूल से शराब बनाई जाती है, ठीक है। तो तेल बनता है फल से और फूल से बनता है शराब। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, निम्नलिखित जंतुओं पर विचार कीजिए। पहला है समुद्री गाय, दूसरा समुद्री घोड़ा, तीसरा समुद्री सिंह। उपयुक्त में कौन सा स्तनधारी है? यानी अब यहाँ पे स्तनधारी की बात हो रही है। चलिए देखिए इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, फटाफट सोचिए, समझिए और आंसर कर दीजिए। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, यानी पहला और तीसरा इसे राइट ऑप्शन। क्यों ऐसा, आइए देखते हैं इसको। समुद्री गाय एक विशाल शाकाहारी समुद्री स्तनधारी है। समुद्री घोड़ा एक प्रकार की कशेरुकी मछली है। तो यहाँ से क्लियर, यानी समुद्री घोड़ा जो है ये मछली है, समुद्री सिंह भी एक स्तनधारी है, ठीक है। यानी समुद्री गाय, समुद्री सिंह क्या है, स्तनधारी है, और समुद्री घोड़ा क्या है, ये एक मछली है। क्लियर क्वेश्चन। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है। Sonography, ECG, EEG, x ray. So friend यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है यानी सोनोग्राफी। आइए देखते हैं इसको। सोनोग्राफी या अल्ट्रासोनोग्राफी चिकित्सीय निदान एक महत्वपूर्ण साधन है। ये पराश्रव्य ध्वनि पर आधारित एक चित्रांकन तकनीक है। चिकित्सा क्षेत्र में इसके कई उपयोग हैं, जिनमें से गर्भावस्था में शिशु के बारे में जानकारी प्राप्त करना, ठीक है।
Doubt clear? So next question देखते हैं। एक कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? ऑप्शन है इसकी आणविक संरचना के कारण, ऑप्शन बी प्रकाश के शोषण के कारण, ऑप्शन सी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, ऑप्शन डी निहित गुण के कारण। चलिए फ्रेंड फटाफट इसका आंसर दीजिए। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी डिटेल्स में समझते हैं इसको। हीरे का अपवर्तनांक बहुत अधिक होता है, इसकी मोटाई या तराशी इस प्रकार होती है कि कोई प्रकाश किरण यदि इसके अंदर चली जाए तो बाहर निकलने से पहले उसका कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। Clear question? सो फ्रेंड ये रही वीडियो, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay thanks, best of luck. और हाँ, साथ में भी बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी और क्वेश्चन का लेवल क्या और हाई करना चाहिए या फिर और लो करना चाहिए। ओके।